हलो फ्रेंज रेनु की रसोई में आप तभी का बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आप लोगों के साथ सेयर करने जारी बहुत ही ज़्यादा टेश्टी और जटपट बनने वाला नास्ता की रेसिपी जिसे लेप्टोबर रोटी के साथ में बनाएंगे तो वीडियो पूरा देखिएगा रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक सेर जरूर से जरूर कीजेगा तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले यहां पर एक रोटी ले लेंगे और इस रोटी के ऊपर हमें सैंट्वीज वाला चटनी बहुत ही अच्छे से लगाना है और इस चटनी का रेसिपी गुंगरा सैंट्वीज वाले वीडियो में आपको मिल जाएगा उसमें मैं डिटेल रेसिपी सेर की हुई हूँ तो रोटी के ऊपर चटनी बहुत ही अच्छे से लग चुका है इसके ऊपर से चीज स्लाइश डालेंगे और हाप रोटी के ऊपर रखना है पूरा में नहीं रखना है इसके बाद इसमें अनियन रिंग डालेंगे और कैप्सिकम डालेंगे यहां मैं सारी चीजों को इस तरह से रिंग में कट करेंगे आप चाहे तो स्लाइसेज में भी कट कर सकते हो चलिए इसके ओपर से बॉइल किया हुआ आलू डालेंगे आलू डालने के पर थोड़ा सा नम यहां जाए पर चीज रिंग करने के बाद इस तरह से रोटी को उठा करेंगे और हल्का सा प्रेस करेंगे इसके ऊपर से लगाएंगे बटर यहां पर आप चाहे तो घी का भी इस्तमाल कर सकते हैं बटर डालने से बहुत ही अच्छा टेश्ट आता है चलिए अब इसे सेख लेते हैं, तो सेखने के लिए हम इस तरह से ग्रिलर के इस्तमाल कर रही हो, आप चाहे तो सिंपल तवा या फिर ग्रिल तवा में भी सेख सकते हो, अब बटर वाले साइड को नीचे रखेंगे, उपर से एक बार और अच्छे से इसमें बटर लगा दें चलिए अब इसे अच्छे से कलर आने तक सेख लेते हैं, तो लीजे फ्रेंस, मुंबै संवीच बनके तयार है, वह भी लेप्टोबर रोटी के साथ में, चलिए अब इसे कट कर लेते हैं, और कट करने के बाद इसे सर्व करेंगे, तो यहां पर मैं सर्व करने के लिए इस इसे टमेटो केचप से थोड़ा सा जिक जेग बना दे रही हूं, और इसके ओपर से थोड़ा से मयोनीज डालेंगे, प्रेजेंट आप अपने पसंद के अनुसार कर शकते हैं, आप चाहो तो टमेटो केचप डालने के बाद चीज ग्रेट करके भी सर्व कर शकते हैं, उसक खोदी अच्छा लूक आता है, तो एस रोषा है को बनाना है जरूर शहिसे ट्राइग किजेगा और इस आसान रेषीपी के लिए एक लाइक से रिशे इर्थdoor बनते हैं और आप लोग इस रोषास रिस Talk कि जहेगा, कि आपको ये रोषा ज़रूर कमेंट कीजेगा लागी और आगे अच्छी ची रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को जरूर से सिस्क्राइब कीजेगा, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, एक अच्छी सी रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाबाई, थैंक यू,